तो जैसे कि आपने लास्ट एपिसोड के अंदर देखा था कि जैन होली पिल सिटी पहुंच चुका था, जहाँ जैन थ्री थाउजेंड बर्निंग फ्लेम के बारे में पता कर रहा होता है, तभी वो सोल स्टेज के अंदर चला जाता है और उसकी जो सोल होती है वो पहुंच जाती है स्टार रेलम के अंदर, जहाँ पर उसे दिखाई देती है थ्री थाउजेंड बर्निंग फ्लेम। मगर तभी अचानक से वहाँ पे कोई आ जाता है और जियान को वहाँ से भगा देता है। तो जो जियान की सोल होती है वो वापस जियान की बॉडी के अंदर आ जाती है और जियान की एकदम से फ्यूज उड़ जाती है और जियान बोलता है कि वो ये स्टार रेलम जिसके अंदर अभी के थ्री थाउजेंड बर्निंग फ्लेम को सील कर रखा है। और साथ ही जियान की अभी के लिए डर के मारे पसीने छूट रहे होते क्योंकि जियान ने जिसकी आवाज सुनती वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी। इसी वजह से जियान बोलता है सच में ये पिल टावर तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, आते ही मेरा इतने पावरफुल वॉरियर से सामना हो गया जिसकी आवाज ने मेरा ऊपर से नीचे तक सिस्टम मिला के रख दिया। मगर तभी जो जियान होता है वो अपने मोशन को कंट्रोल करता है और आसपास की जगह को देखता है एकदम से हैरान हो जाता है क्योंकि वहाँ पे चारों तरफ हरियाली आ चुकी थी। और शौक भरी आवाज में बोलता है कि जब मैं यहाँ पे आया था मैं यहाँ तो एकदम सूखा पड़ा था, आखिर यहाँ पे इतने सारे पेड़ पौधे कहाँ से आ गए। तभी जन अपने दिमाग पे और जोर डालता और बोलता कहीं वो मेरी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ की वजह से तो नहीं हो रहा, ओ my God ये कहीं मेरी नई पावर तो नहीं है। ये सोच के जो जियान होता है खुश भी हो रहा होता है और काफी ज्यादा कंफ्यूज भी हो रहा था क्योंकि उसे अभी के लिए पावर समझ में नहीं आ रही थी। मगर ये नहीं बात को बहुत ही अच्छे से समझ चुका था, अगर वो बार बार इस स्टेज के अंदर जाता है तो वो बहुत ही जल्दी पहुंच जाएगा सोल स्टेज के अंदर, जिसके बाद उसकी जो पिन रिफाइनिंग होगी वो और भी ज्यादा नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगी। तभी जो सीन होता है कट होकर पिल टावर के अंदर का आ जाता है, जहाँ पर अभी के लिए सभी लोग इसी बारे में बात कर रहे होते हैं और एक दूसरे को बता रहे होते हैं कोई स्टार रियल्म के अंदर घुस गया था। मगर अच्छी बात ये रही कि थ्री थाउजेंड वन फ्लेम नहीं जगी, जिस वजह से वहाँ पे कोई बखेड़ा खड़ा नहीं हुआ। तभी पिल टावर का एल्डर बोलता क्या तुम्हें पता चला आखिर वो बंदा कौन था। ये सुनते दूसरा एल्डर बोलता कि नहीं उसके बारे में हमें ये तो नहीं पता चला वो कौन था, मगर उसे देखकर ये बोला जा सकता है कि वो एक टीयर एट का एल्केमिस्ट होगा क्योंकि वो सोल स्टेज के अंदर एंटर कर चुका है, क्योंकि उसके जो स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ थी वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग थी। ये सुन के दूसरे एल्डर बोलता है कहीं वो बंदा होल ऑफ सोल से तो नहीं था, क्योंकि मुझे एक इन्फॉर्मेशन मिली थी जो होल ऑफ सोल वो बहुत ही इंटरेस्टेड है अभी के लिए थ्री थाउजेंड बर्निंग फ्लेम को लेने में, इस वजह से पिल गैदरिंग कंपटीशन के अंदर होल ऑफ सोल भी एंटर करेगा। ये सुनने जो पहला वाला एल्डर होता है कि बोलता है कि इसके बारे में अभी के लिए कुछ भी नहीं बोल सकता वो बंदा कौन था, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ एक एनर्जी करता है, इस वजह से मैंने उसे पीछे ढकेल दिया और उससे उस बंदे को कोई भी हार्म नहीं हुआ होगा। ये सुन के उस रूम से आवाज आती है एल्डर की ये तो ठीक है, मगर हमें थ्री थाउजेंड बर्निंग फ्लेम के लिए जो फोर्स है उन्हें और भी ज्यादा बढ़ाना होगा, क्योंकि जो थ्री थाउजेंड बर्निंग फ्लेम वो स्टार की लाइट को लेकर और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती जा रही है और अगर वो गलती से यहाँ पे आजाद हो जाती है तो वो पूरी होली पिल सिटी को तबाह कर डालेगी, क्योंकि वो हम लोगों से बहुत ही ज्यादा नफरत करती है। इसी वजह से मैं उम्मीद करता हूँ कि इस पर कोई ऐसा बंदा मिले हम लोगों को जो कि अभी के लिए थ्री थाउजेंड बर्निंग फ्लेम को एब्जॉर्ब कर ले। मगर बस हम लोग इतना होप करते कि वो होल ऑफ सोल से ना हो, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी सेंट्रल पेन के अंदर आतंक रखा है और उन्होंने काफी सारे सोलों को कैद कर रखा है। जिसे उनके दूसरा एल्डर बोलता है कि अभी के लिए मुझे होल ऑफ सोल की जो इरादा है वो बिल्कुल भी सही नहीं लग रही है, बहुत ही ज्यादा सोलों को कैद कर रही है, आखिर ये इतनी सारी सोलों को पकड़ के क्या करना चाहती है। ये सुनते एक एल्डर को कुछ याद आता है और बोलते कि मैंने अभी के लिए सुना जो याओ चेन है उसे होल ऑफ सोल ने कैद कर लिया है। ये सुनते वो बाकी के एल्डर होते हैं वो हैरान हो जाते हैं और बोलते याओ चेन ये नाम को सुने काफी लंबा टाइम हो चुका है, अगर वो उस टाइम पे उस पोजीशन को एक्सेप्ट कर लेते तो वो आज हमारे साथ लीडर पोजीशन पर होते पिल टावर की। तभी एक एल्डर होता है कि तुमने अभी के लिए कुछ टाइम पहले एक बड़ी बैटल को देखा होगा जो कि एक के अंदर हुई थी, तो मैंने ऐसे रूमर सुने कि उनमें था याओ चेन का डिसाइबल। ये सुनते जो अपर सीट पे बैठा हुआ एल्डर होता है वो हंसने लगता है और बोलता है कि याओ चेन का डिसाइबल, सच में अगर वो डिसाइबल है याओ चेन को तो डेफिनेटली मैं उससे मिलना चाहूंगा, क्योंकि याओ चेन की आंखें बहुत ही शार्प है। अगर उसने किसी को अपना डिसाइबल बनाया तो डेफिनेटली उसके अंदर कुछ खास बात होगी और मुझे पूरा विश्वास है वो कॉकलैन और डैन क्लैन को एकदम बराबरी की टक्कर देगा। ये सुनकर दूसरे एल्डर बोलता है कि ये तो वक्त आने पर ही पता चलेगा, मगर अभी के लिए हम लोगों को पिल गैदरिंग कॉम्पिटिशन की सिक्योरिटी को थोड़ा और टाइट करना होगा और सभी चीजों को अच्छे से ऑर्गेनाइज करना होगा, क्योंकि हम नहीं चाहते कि अभी के लिए होल सोल कोई भी आके यहाँ पे बखेड़ा खड़ा करे और अगर वो ऐसा वैसा कुछ भी करने की कोशिश करते तो हम लोग भी साथ नहीं बैठेंगे, हम भी उनको एकदम करारा जवाब देंगे और अगर मैटर बढ़ जाता तो फिर सीक्रेट क्लैन गू क्लैन भी यहाँ पे एंट्री मारेगा। इसलिए हमारा अभी के लिए सबसे जो मेन टारगेट है कि हमें सभी चीजों को एक अच्छे से ऑर्गेनाइज करना है और साथ ही हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि थ्री थाउजेंड बर्निंग फ्लेम को वो लोग सोल ना ले पाए। और इसी के साथ ये जो मीटिंग उसे यहीं पे खत्म करती है। और अभी तक आप लोगों ने जितने भी पॉपुलर लोग देखे हैं उनमें से सबसे ज्यादा पॉपुलर लोग यही है, क्योंकि इनमें से एक बंदा है हाफ सेंट पर। और अभी के लिए आते हैं हम लोग नोबल पे, तो जो सीन होता है वो वापस कट होकर उसी जगह पे आ जाता है जहाँ पर अभी के लिए लिटिल फेरी डॉक्टर सो रही होती है। तभी लिटिल फेरी डॉक्टर आगे खुलती है और वो अपने आसपास के नजारे को देख के काफी ज्यादा हैरान हो जाती है, क्योंकि जब वो वहाँ पे सोई थी तब वहाँ पे सूखा पड़ा था, मगर अब वहाँ पे हरियाली आ चुकी है। तभी जो जियान होता है जो अभी के लिए कल्टीवेशन कर रहा होता है उसकी भी आंखें खुल जाती है और वो लिटिल फेरी डॉक्टर को देखकर बोलता है तुम उठ गई। तो ये सुन के जो लिटिल फेरी डॉक्टर होती है वो हमें नोट कर देती है, मगर तभी ऊपर आ जाता है ग्रेट एल्डर और वो जियान से बोलते हैं कि मास्टर जी अब हमें चलना चाहिए और पिल टावर द्वारा दिए गए एल्केमिस्ट बैच को लेना चाहिए। ये सुन के जो जियान होता है वो हमें नोट कर देता है और ग्रेट एल्डर के साथ वहां से चला जाता है। और पंद्रह मिनट चलने के बाद वो पहुंच जाते हैं अभी के लिए एक स्टोन टावर के सामने, जिसके अंदर से काफी सारे एल्केमिस्ट आ रहे थे। तभी जो ग्रेट एल्डर होते हैं वो बताते हैं कि ये जो जगह है वो पिल टावर की है और यहाँ पे काफी कुछ होता है, यहाँ पे आप अपने बैच को भी ले सकते हो और साथ ही यहाँ पे तुम कोई मेडिकल इंग्रेडिएंट या पिल वगैरह भी खरीद सकते हो। मगर अभी के लिए आप जिस लेवल पे पहुंचे उसके हिसाब से मुझे नहीं लगता यहाँ पे आपके लिए कुछ ऐसी चीज होगी जो कि आपकी काम की हो। मगर यहाँ पे दो दिन बाद एक बहुत ही बड़ा ऑप्शन होने वाला है जहाँ पे काफी सारे एल्केमिस्ट ट्रेड करेंगे, मगर उसके अंदर सिर्फ वही लोग एंट्री कर सकते हैं जिनके पास अभी के लिए पिल टावर का बैच होगा, क्योंकि ये जो ऑप्शन है वो बहुत ही बड़ा होता है। ये सुन के जो जियान होता है वो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है। तभी जो जियान और ग्रेट एल्डर होते हैं उस जगह पे पहुंच जाते हैं जहाँ पर अभी के लिए एल्केमिस्ट बैच को दिया जाता है। मगर वहाँ पे जो लाइन थी वो काफी ज्यादा लंबी होती है, इस वजह से जो ग्रेट एल्डर होता है कि मैं अभी जाकर आता हूँ और अपनी कुछ जुगाड़ लगाता हूँ, क्योंकि अभी के लिए जो लाइन है वो बहुत ही ज्यादा लंबी है, इस वजह से हम लोगों का आज नंबर ही नहीं आएगा। ये बोल के जो जियान होता है वो हमें नोट कर देता है और ग्रेट एल्डर वहां से चले जाते हैं। तभी जो जियान होता है वो अपना एक कदम पीछे करता है, मगर तभी वो एक पीछे किसी लड़की से टकरा जाता है, जिस वजह से जो लड़की होती है वो गिरने लगती है। मगर तभी जो जियान होता है उसे पकड़ने के लिए जाने लगता है और जब वो लड़की जियान को अपनी तरफ आते हुए देखती है तो जियान को मना करती है उसे पकड़ने के लिए, मगर जो जियान होता है उस लड़की को पकड़ लेता है। मगर जैसे जियान उसको पकड़ता है तो जियान की एकदम से चार सौ चालीस वोल्ट के झटके लग जाती है, क्योंकि जियान की जो स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ होती है वो अभी के लिए लड़की की बॉडी के अंदर जा रही होती है। इसी वजह से जियान झट से उस लड़की को छोड़ देता है और झट से अपने दो कदम को पीछे हटा लेता है और लड़की को ध्यान से देखता है जहाँ पर उसकी चेस्ट पे एक बैच लगा था, जिसे देख के जियान पहचान जाता है ये लड़की डैन क्लैन से है। तभी जो लड़की होती है वो भी अपने आप को संभालती और जियान से बोलती तुम ठीक तो हो ना। तो जो जियान है तो वो हमें नोट कर देता, मगर वो अभी के लिए काफी सरप्राइज था क्योंकि इस लड़की के अंदर कुछ झोल जाल है। वहीं पे जो लड़की थी वो भी थोड़ी सी हैरान थी क्योंकि जियान ने उससे टच कर लिया, फिर भी वो सही सलामत कैसे खड़ा है। तभी जो लड़की होती है हड़बड़ाती हुई जियान से बोलती है कि मुझे माफ कर देना, इसमें मेरी कोई भी गलती नहीं है, और वहां से भग जाती है। और यहाँ पे जो जियान था उसे तो अभी के लिए कुछ भी समझ में नहीं आता आखिर यहाँ पे सब हुआ क्या। मगर तभी पीछे से ग्रेट एल्डर जियान को चिल्लाते और बोलते कि मामला सेट है आजा। ये सुन लेकिन जो जियान होता है वो ग्रेट एल्डर के पास जाता है। तभी ग्रेट एल्डर जियान को बताते कि इंतजाम तो हो गया है, मगर अभी के लिए उस प्राइवेट रूम के अंदर और भी काफी सारे लोग हैं, जिस वजह से हमें लगता है कि कल आना चाहिए। और ये बोलते टाइम ग्रेट एल्डर का मुंह लटक जाता है। तभी जो जियान होता है वो बोलता है कि अभी के लिए वहाँ पे कोई और क्लैन के लोग हैं, जिससे देखें जो ग्रेट एल्डर होते हैं वो मुंह लटकाते बोलते कि हाँ यहाँ पर अभी के लिए क्लैन और बाई क्लैन के लोग हैं, जिन लोगों को हम लोग पहले घास नहीं डालते थे मगर वो आज हम लोगों से आगे निकल चुके हैं। इसी वजह से जब भी हमारी मुलाकात होती है तो ये लोग बहुत ही अच्छे से हमारा मजाक उड़ाती है, मगर मुझे अभी के लिए इनके मजाक से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे आदत पड़ चुकी है। मगर मैं अभी के लिए ये नहीं चाहता हूँ कि आपका कोई मजाक उड़ाए, इस वजह से हमें कर लाना चाहिए। ये सुन लेकिन जान बोलते हैं कि अभी के लिए हम लोगों ने ऑलरेडी काफी टाइम वेस्ट कर दिया अपना, इस वजह से हमें आज ही अपना काम खत्म कर लेना चाहिए और अभी के लिए लोग क्या सोचते और क्या बोलते हैं हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ये सुन के जो ग्रेट एल्डर होता है वो भी मान जाता है और जियान को लेकर वहां की तरफ जाने लगता है। तभी वो एक बड़े से रूम के अंदर पहुंच जाते हैं जहाँ पर अभी के लिए सिर्फ दस लोग होती है और जैसे ये दोनों वहाँ पे पहुंचते हैं सभी लोगों की नजर इन लोगों के ऊपर ही होती है। तभी एक बूढ़ी आंटी बोलती है, आए हाय बड़ऊ यहाँ पे एक बंदे को लेके आया है। और इसी बुड्ढी के पीछे तीन लोग खड़े होते हैं जिनमें से दो लड़के होते हैं और एक लड़की होती है। ये सुनने जो ग्रेट एल्डर होता है उसका मुंह बन जाता है, मगर वो अभी के लिए इस हालत में नहीं होता कि उसका कोई जवाब दे पाए। तभी वो जियान को इंट्रोड्यूस कराता और बोलता है ये बुढ़िया औरत बाइक लैन से है। ये सुन के जो जियान होता है वो हमें नोट कर देता है। तभी वहाँ पे एक बुढ़ा एल्डर आ जाता है जिसे जो ग्रेट एल्डर होता है जियान को इंट्रोड्यूस कराते और बोलते है ये हैनली है और ये पिल टावर के एल्डर है और ये तुम्हारा टेस्ट लेंगे। ये बोलती है कि जो हैनली और ग्रेट एल्डर होते हैं वो एक दूसरे से बातें करने लगती है। देखिए जो बुढ़िया होती है उसकी सटक जाती है और वो चिल्लाती बोलती है कि अभी के लिए हमारे पास इतना टाइम नहीं कि तुम्हारी फालतू की बकवास सुने, इस वजह से जल्दी से टेस्ट को स्टार्ट करो। और तुम ही क्लैन के बुड्ढे, तुम्हारे साथ अभी के लिए ये लड़का है जिसके पास अभी के लिए कोई पुराना पिल टावर का बैच क्यों नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है इसने कभी भी पिल टावर का बैच लिया ही नहीं है। ये सुन के जो जियान होता है वो हमें नोट करता बोलता है कि हाँ मैंने आज से पहले कभी भी पिल टावर का बैच नहीं लिया क्योंकि मैं यहाँ पे पहली बार आया हूँ। ये सुनने जो बुढ़िया होती है भड़क जाती है और बोलती है जी क्लैन के बुड्ढे अभी के लिए तुम्हें ये नहीं पता कि इस जगह पे सिर्फ वही लोग आ सकते हैं जिनके पास ऑलरेडी टीयर फाइव का बैच हो। ये सुन के जो ग्रेट एल्डर होता है भड़क जाता है और बोलता है कि अभी के लिए बुढ़िया तुम्हें अपने काम से कम रखना चाहिए। ये सुनने के जो बुढ़िया होती है वो हंसने लगती है और बोलती है बुड्ढे तुम तो और भी ज्यादा सटियाते जा रहे हो, लगता है ये शायद तुम्हारी क्लैन की बुरी हालत की वजह से हो रहा है और साथ ही अगर तुम इस बार टॉप थ्री के अंदर नहीं आते तो तुम्हें यहाँ से लात मार के भगा दिया जाएगा। तभी वहाँ पे एक दूसरा ग्रुप भी खड़ा होता है जो कि चू क्लैन से होता है, जो कि बोलता है कि अभी के तुम लोगों को फालतू की बकवास बंद करनी चाहिए और जैसा कि अभी के लिए हम लोग सबसे पहले आए इस वजह से इस टेस्ट को हम लोग सबसे पहले देंगे। ये सुन के जो एल्डर हैंगली होते वो हमें नोट कर देते, तभी उनके सामने दो बंदे आ जाती है। तो हैंगली उनसे बोलते कि अभी के तुम किस टीयर के लिए टेस्ट देना चाहते हो। ये सुन के वो दोनों लड़के बोलते कि हम लोग टीयर सिक्स के मिड लेवल के लिए देना चाहते हैं। ये सुन के जो एल्डर हैंगली होते हैं एक गेट की तरफ डायरेक्शन करते और बोलते कि तुम इस गेट के अंदर घुस जाना जहाँ पर तुम्हारा कोई ना कोई टेस्ट ले लेगा। और फिर एल्डर हैंगली होते हुए चू क्लैन के डिसेबलों को बुलाते जहाँ पर दो लड़के और एक लड़की आ जाती है। अभी जो दोनों लड़के होते बोलते कि हमें सिक्स टीयर के मिड लेवल का टेस्ट देना है। ये सुन के जो एल्डर हैंगली होते कि तुम्हें उसी रूम के अंदर जाना जहाँ पे अभी के लिए दोनों लड़की गई है। और फिर वो चू क्लैन की लड़की से पूछते, तभी जो लड़की होती है वो बोलती है मुझे अभी के लिए एक टीयर सिक्स के हाई लेवल का टेस्ट देना है। और जब ये बात हॉल के अंदर गूंजती तो जो बुढ़िया होती है एकदम से चौड़ में आ जाती है। ये सुनकर जो एल्डर हैंगली होते बोलते कि अभी के लिए तुम तो सच में काफी टैलेंटेड हो। और फिर वो ग्रेट एल्डर की तरफ देखते और बोलते कि अभी के लिए टाइम है अब तुम्हारे डिसेबल का। ये सुन जो सभी लोग होते हैं वो ई क्लैन का मजाक उड़ाना स्टार्ट कर देते क्योंकि अभी तक कोई भी ऐसा नहीं था किसी ने लंबे टाइम से इस पोजीशन पे आके टेस्ट दिया हो। मगर जियान को इन सभी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता और एल्डर के पास जाता और बोलता है अभी के लिए यहाँ पे सबसे हाई लेवल का टेस्ट क्या है। ये सुन के जो एल्डर होते हुए एकदम से हैरान हो जाते हैं और बोलते क्या। और साथ ही वहाँ पे जितने भी लोग खड़े होते हैं वो सभी लोग जियान के ऊपर हंसने लगते हैं। तभी जो एल्डर हैंगली होते बोलते कि अभी के लिए यहाँ पे तुम दे सकते हो टीयर सेवन के मिड लेवल का टेस्ट क्योंकि यहाँ पे सिर्फ इतनी की लिमिट है। और साथ ही मैं भी अभी के लिए एक टीयर सेवन का लो ग्रेड का एल्केमिस्ट हूँ। ये सुन के जियान बोलते कि अच्छा ऐसी बात है तो फिर ठीक है मैं एक टीयर सेवन के मिड लेवल का टेस्ट दूंगा। ये सुन के वहाँ पे थोड़ी देर के लिए एकदम से सन्नाटा सा फैल जाता है। मगर तभी जो बुढ़िया होती है वो सटिया जाती है और जोर जोर से हंसने लगती है और बोलती है अबे बुड्ढे तू अपने साथ कैसे डिसेबलों को ले आया जो कि यहाँ पे मजाक कर रहा है आके, इसे बताइए पिल टावर है। और साथ ही वहाँ पे जितने भी लोग थे वो भी सभी लोग हंसने लगते हैं। मगर तभी जो एल्डर हैंगली होते हैं एकदम से सीरियस हो जाते हैं और जियान से बोलते बच्चे ये कोई।
कोई मजाक नहीं चल रहा है, इस वजह से सोच समझ के जवाब दो। ये सुनने के जियान बोलता है मैं भी कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ। मगर ये बात अभी के लिए एल्डर को हजम करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रही होती है। तभी वो ग्रेट एल्डर की तरफ देखते हैं जो कि अभी के लिए मुस्कुरा रहे होते हैं। तो ये देख के समझ जाते हैं कि ये लड़का अभी के लिए मजाक नहीं कर रहा है। मगर ये बात उनके लिए हजम करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रही थी कि इतना यंग लड़का, वो भी एक टीयर सेवन का अल्केमिस्ट। तभी जो जियान होता है एकदम फुल कॉन्फिडेंस में बोलता है कि अभी के लिए मुझे ये बताइए कि टेस्ट किस तरीके से देना है। ये सुनकर जो एल्डर हैंगली होती बोलते हैं अगर ऐसी बात है तो फिर ठीक है, मैं तुम्हारा टेस्ट पर्सनली लूंगा, मगर उसके लिए तुम्हें थोड़ा सा वेट करना होगा क्योंकि जैसे इन लोगों के टेस्ट खत्म हो जाएंगे उसके बाद मैं तुम्हारा टेस्ट लेने चलूंगा। ये बोल के वहाँ पे जितने भी डिसेबल थे वो सभी लोग टेस्ट देने के लिए चले जाते हैं। जो बुढ़िया थी वो अभी के लिए जियान के ऊपर हंस रही होती है क्योंकि वो अभी के लिए जियान को जोकर समझ रही होती है। तभी वो ग्रेट एल्डर से बोलती कि अभी के लिए तुम्हारे डिसेबल तो काफी ज्यादा बदतमीज और काफी बड़े झूठे हो चुके हैं और ये रीजन है जिसकी वजह से एक लेन अभी के लिए इतना ज्यादा डूब गया। ये सुन के जो ग्रेट एल्डर होता है एकदम से चौड़ में आ जाता है और बोलता है कि अभी के लिए तुम्हारी औकात नहीं इसके बारे में कुछ भी बोलने की, क्योंकि तुम सिर्फ एक टीयर सेवन की लो ग्रेड की मामूली सी एल्केमिस्ट हो, अगर तुम्हें हमारे बारे में कुछ बोलना है तो हमारे लेवल तक आना होगा। जिससे उनकी जो बुढ़िया होती है वो और भी ज्यादा गुस्से में आ जाती है और बोलती बुड्ढे तुझे पता नहीं बहुत ही जल्दी तू पिल टावर से निकाला जाएगा, तब मैं देखती हूँ तू कितनी बड़ी बड़ी बातें करता है। मगर इस पे जो ग्रेट एल्डर होते हैं वो कोई भी जवाब नहीं देते, मगर जो जियान होता है वो अपनी आंखें खोलता और बोलता है ये बुढ़िया कुछ ज्यादा बकवास है। ये सुनने के जो बुढ़िया होती है गुस्से से आग बबूला होने लगती है। मगर तभी जो लोग टेस्ट देने के लिए गए होते हैं उनका टेस्ट कंप्लीट हो जाता है और वो लोग बाहर आ जाते हैं, जहाँ पर उस बुढ़िया का एक डिसेबल होता है वो टेस्ट को फेल कर जाता है, मगर एक डिसेबल पास हो चुका था। मगर तभी उसकी जो डिसेबल लड़की होती है वो भी टेस्ट को दे आती है और वो उसने टेस्ट को अभी के लिए पास कर लिया था और वो थी अभी के लिए एक टीयर सिक्स की हाई लेवल की एल्केमिस्ट। ये देखिए जो बुढ़िया होती है उसकी एकदम गर्व से छाती चौड़ी हो जाती है। तभी जो हैंगली बोलते हैं कि मैं पर्सनली टेस्ट लेने वाला हूँ टीयर सेवन के मिड लेवल का, और ये बोल के जो हैंगली होते हैं वो अपने साथ जियान को ले जाते हैं एक रूम के अंदर। वहीं पे जितने भी लोग थे वो भी यहीं पे खड़े रहते हैं, भले उनका अभी के लिए यहाँ पे कोई भी काम ना हो मगर वो अभी के लिए जियान के रिजल्ट को देखना चाहते थे और खासकर वो बुढ़िया, क्योंकि उसे अभी के लिए ऐसा लग रहा था कि जियान इस टेस्ट को फेल करेगा उसके बाद वो अच्छे से जियान के धोएगी। और ये भी जियान को गए हुए आधा घंटा बीत जाता, तभी अचानक से उस रूम का गेट खुलता और जियान और एल्डर हैंगली बाहर आ जाती है। जब पर जो एल्डर हैंगली होती है वो अभी के लिए अपना मुंह लटकाई हुई होती है। वहीं पे ये सब देख जो बुढ़िया होती है वो खुश हो जाती है और साथ ही जब वो बुढ़िया जियान के चेस्ट के ऊपर कोई बैच नहीं देखती तो खुशी के मारे पागल हो जाती है और हंसते हुए बोलती है कि मुझे तो पहले से पता था ये लड़का बस लंबी लंबी बातें फेंकने में लगा है, टैलेंट के नाम पे जीरो बटा सन्नाटा है, अब तो ये क्लैन का नाम और निशान पूरी तरीके से मिट जाएगा। और बुढ़िया पागल की तरह जोर जोर से हंसने में लगी होती है। तभी जो हैंगली होती बोलती कि अभी के रुक जाओ, मैं अभी के इतना ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने ऐसा कब का इस लड़के ने टेस्ट को फेल कर दिया है। जिससे उनकी जो बुढ़िया होती है उसकी हंसी गायब हो जाती है और बोलती है ऐसा क्यों बोल रही हो, क्योंकि अगर इसने टेस्ट पास कर लिया तो इसके चेस्ट पे बैच होता। ये सुन के एल्डर हैंगली बोलते कि जियान ने अभी के लिए टेस्ट को पास कर लिया है, मगर मैंने अभी के लिए इसे टीयर सेवन के मिड लेवल का बैच इसलिए नहीं दिया, मुझे ऐसा लगता है इसका जो लेवल वो इससे भी ज्यादा है, इस वजह से मैं सोच रहा हूँ इसे जाकर टावर के अंदर एक बड़े बैच का टेस्ट लूं। ये सुनकर वहाँ पे जितने भी लोग खड़े होते सभी की एकदम से फ्यूज उड़ जाती है, सभी लोगों के एकदम मुंह फटे के फटे रह जाते हैं, मगर जियान को इन सभी लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता और वो हैंगली को ग्रीट करते बोलते कि एल्डर हैंगली अभी के लिए मुझे आप टीयर सेवन के मिड लेवल का ही बैच दे दीजिए। जिसे उनके जो एल्डर हैंगली होते हैं वो जियान को एक बैच निकाल के दे देती है और बोलते कि आपको अभी के लिए मुझे इतनी ज्यादा इज्जत देने की कोई जरूरत नहीं है और अगर आपको कभी भी टाइम मिलता है तो आप पिल टावर के अंदर जाकर हाई लेवल के बैच के लिए टेस्ट दे सकते हो और मुझे पता है कि आपके अंदर इतनी क्वालिफिकेशन है, आप इससे भी हाई लेवल का बैच ले सकती हो। ये बोल के जो जियान तो एक स्माइल कर देता और बोलता है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है और इसी के साथ ये जो पार्ट होता है वो यहीं पे खत्म होता है। और इस वाले एपिसोड में बस इतना ही बचा है, जो बुढ़िया है वो अभी के लिए जियान के ऊपर हमला करेगी, जिसे हम लोग ऑफिशियल एपिसोड के अंदर देख लेंगे। और फिलहाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत सारा प्यार।